नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Oppo Reno 7 है, 6 है, 5 है या फिर Reno का कोई और फ़ोन है, किस तरह से आप caller ID announce set कर सकते हो। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे लोगों के फ़ोन में जब फ़ोन आता है तो जिस नाम से आता है वो नाम मोबाइल बोल करके बताता है या फिर नंबर से आता है तो नंबर बोल करके बताता है। इससे ये आप कंफर्म कर लेते हो कि हाँ सामने वाले का फ़ोन पिक करना है या फिर नहीं करना है। और ये फ़ायदेमंद तब होता है जब आप हेडफोन वगैरह का इस्तेमाल करते हो, कार प्ले का, यानी कि मोबाइल का डिस्प्ले आप नहीं देख पा रहे हो। तो यहाँ पे फ़ायदा नुकसान दोनों बताऊंगा, लेकिन सेटिंग पे चलते हैं। तो आपको डायलर पे चले जाना है, थ्री डॉट पे जाना है, सेटिंग पे जाना है। डायलर आपका पुराना है तो हो सकता है कि caller ID announcement का ऑप्शन आपको ना शो करे। तो आपको क्या करना है कि अपना गूगल डायलर अपडेट कर लेना है। अपडेट वाली वीडियो आपको आई बटन डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट है पूरा का पूरा ओप्पो का, उसमें मिल जाएगा। तो यहाँ पे caller ID announcement मिलेगा तो इस पर टाइप कर लेना है। और थोड़ा सा अगर पुराना हुआ तो हो सकता है कि ये पूरा लाइन में हो, छोटा-छोटा दिखे, लेकिन caller ID announcement दिखेगा, उस पर टाइप कर लेना है। इस पर क्लिक कर लेना है आपको। अब यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलता है। पहला मिलता है ऑलवेज। अगर ऑलवेज कर देते हो तो देखो एक फ़ायदा तो ये होता है कि किसी भी केस में आपने मोबाइल रख रखा है टेबल पे, मेज़ पे, और दूसरे कमरे में बैठे हो या फिर आसपास में कहीं बैठे हो, तो जब फ़ोन आएगा तो वो बोल देगा कि हाँ बला बला का फ़ोन आ रहा है या जो भी नाम से फ़ोन आएगा नंबर से, तो आपको पता चल जाएगा, है ना। और अगर आप इस पर टाइप करके ये सेकंड वाला ऑप्शन चूज करते हो, यानी कि बीच वाला, तो जब आप हेडफोन या फिर ईयरफोन या फिर कार प्ले से कनेक्ट कर रखे हो, किसी भी डिवाइस से कनेक्ट कर रखे हो जिससे आप कॉलिंग अटेंड कर सकते हो, तो उस कंडीशन में आपके कान में, तो यहाँ पे फ़ायदा और नुकसान की बात कर ले तो मैं ये वाला यूज करता हूँ, क्योंकि अगर मैं ऑलवेज वाला कर देता तो कुछ ऐसे पर्सन के भी फ़ोन आ जाते हैं जो कि आप समझ रहे हो ना, पूरा का पूरा पंगा क्रिएट हो जाता है। तो भाई मैं ऑलवेज वाला ना प्रेफर करके मैं सेकंड वाला करता हूँ। आपकी मर्जी है, आप ऑलवेज कर लो या फिर ये सेकंड वाला कर लो, क्योंकि हेडफोन से जब आप अटेंड करोगे कॉल या फिर जब आप मोबाइल की डिस्प्ले नहीं देख रहे हो, उसी समय आप चाहोगे कि आपको पता चले कि फ़ोन किसका आ रहा है। आप चाहो तो नेवर कर सकते हो, नेवर करोगे तो ये बंद हो जाएगा। और अगर आपका रिंग टोन वाला प्रॉब्लम है, जैसे कि अगर ये अलाउ कर देते हो तो बहुत सारे लोग का इश्यू ये होता है कि रिंग टोन बजेगा और फिर बीच में ये नाम बोलेगी, इसके बाद वापस से रिंग बजेगा, तो बहुत सारे लोग को लगता है कि रिंगटोन हमारा स्लो हो गया है या धीमा बज रहा है बीच में बोलने की वजह से। तो आप इस प्रॉब्लम को भी इसी यहाँ पे नेवर करके फिक्स कर सकते हो, यानी कि ये प्रॉब्लम नहीं है, फीचर एक्टिवेट कर देते हो तो वो रिंगटोन वाली प्रॉब्लम आने लग जाती है। वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।